हेलो एवरीवन, मैं राजेश भंडारी आप सबका स्वागत करता हूँ अपने चैनल electrical adda में। आज जो मैं आप सबके सामने जो नेक्स्ट वीडियो लेके आया हूँ, इंपॉर्टेंट वीडियो है ये, ठीक है, कि अन्योन्य प्रेरकत्व किन किन कारकों पर निर्भर करता है, ठीक है। इससे पहले हमने अन्योन्य प्रेरकत्व के बारे में पढ़ लिया था, ठीक है, वो क्या होता है, ठीक। तो अब वो किन किन कारकों पर निर्भर करेगा वो इस वीडियो में हम देखेंगे, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, बहुत ज्यादा आता है ये एग्जाम में, ठीक है। तो इसमें क्या है, सबसे पहले आपको अन्योन्य प्रेरकत्व तो पता होना चाहिए। अन्योन्य प्रेरकत्व तो क्या होता है, जैसे आपकी इससे पहले वाली वीडियो में मैंने आपको बताया कि जब आप एक कुंडली में, ठीक है, जैसे मान लो आपके पास एक कुंडली है और इसमें आप क्या कर रहे हो, यहाँ से धारा दे रहे हो, ठीक है, करंट प्रवाहित करा रहे हो, ठीक, यहाँ से करंट प्रवाहित करा रहे हो। तो अगर आपने उसके सामने कोई दूसरी कुंडली रखी हुई है, ठीक, और यहाँ पे आप धारा में मान लो यहाँ पे धारा में परिवर्तन कर रहे हो, तो इससे क्या होता है, इस <clears throat> कुंडली में अपने आप ही क्या होती है, एक धारा उत्पन्न हो जाती है आपकी, ठीक। तो इसी को क्या बोलते थे, अन्योन्य प्रेरकत्व बोलते थे। यानी एक धा-, एक कुंडली से दूसरी कुंडली में धारा का उत्पन्न, धारा को उत्पन्न कराने को क्या बोलते हैं, अन्योन्य प्रेरण बोलते थे, ठीक है। अब ये जो अन्योन्य प्रेरण है वो किन किन कारकों पर निर्भर करेगा, है ना, यानी कैसे कैसे ये बढ़ेगा या कैसे कैसे इसकी वैल्यू कम हो सकती है, वो चीज हम इसमें पढ़ेंगे। तो सबसे पहले है दूरी का प्रभाव, ठीक। अगर मान लो आपने ये दोनों कुंडली है, ठीक है, जैसे मान लो ये कुंडली है एक, इसको हम बोल देते हैं प्राथमिक, ठीक है, और ये है आपकी द्वितीयक। तो अगर इनके बीच की दूरी अगर ज्यादा है, <clears throat> जो इनके बीच की डिस्टेंस है अगर वो ज्यादा है, ठीक, तो ये बताओ दूरी बढ़ने पे यहां से जो फ्लक्स होगा, यहाँ का जो फ्लक्स होगा वो यहाँ पे क्या होगा, उसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। क्यों? क्योंकि दूरी बढ़ने पे क्या होगा, अब इसका जो फ्लक्स होगा, अब इसमें करंट उत्पन्न कैसे होता है आपका, जब इसका फ्लक्स इसमें टच होता है यानी इससे लिंक करता है, ठीक है, तभी तो आपका यहाँ पे करंट उत्पन्न होता है, ठीक। तो ये जब फ्लक्स यहाँ से यहाँ कम ही जाएगा क्योंकि दूरी बढ़ जाएगी, तो कम जब फ्लक्स आएगा तो क्या होगा, ये करंट भी कम उत्पन्न होगा। यानी यहाँ पे क्या होगा, जैसे आप दूरी बढ़ाओगे, ठीक है, तो यहाँ पे जो आपका क्या होगा, अन्योन्य प्रेरण होता है वो कम हो जाता है, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है, यानी दूरी बढ़ने पे अन्योन्य प्रेरकत्व का मान क्या होता है, वो कम होता है। दूसरा पॉइंट आपको ये याद रखना है, कुंडली के युग्मन का प्रभाव। अब युग्मन क्या होता है, युग्मन का जो हम फॉर्मूला हमने पढ़ा है ना, वो क्या होता है, K equal to M upon root में L one into L two, ठीक है, ठीक है। तो यहाँ पे जो के होता है आपका, वो क्या होता है आपका युग्मन नियतांक। क्या होता है, युग्मन नियतांक, ठीक। अब इसका मतलब क्या होता है, यानी ये जो दोनों कॉइल है ना, ये दोनों कॉइल जो है, यानी दोनों जो कुंडली है, ये आपस में जितनी क्या होंगी, कपल होंगी, यानी मिली हुई होंगी, युग्मन होगा इनके बीच में, यानी जितना ज़्यादा ये पास पास ऐसी लिपटी होंगी, ठीक, उतना ज़्यादा क्या होगा, या इस <clears throat> इस वाले का जो फ्लक्स होगा वो इस वाली से टच होगा। देखो यहाँ पे क्या है, गैप है, तो यहाँ पे थोड़ा कम टच होगा यहाँ पे, मतलब यहाँ पे देखो दोनों एक दूसरे के ऊपर इस तरीके से युग्मित हो रही है, तो यहाँ पे जितना फ्लक्स यहाँ बन रहा होगा उतना ही यहाँ पे क्या हो रहा होगा, इससे इसमें उत्पन्न हो रहा होगा, ठीक है, यानी इससे फ्लक्स जो हो रहा होगा इस पे जा रहा होगा आपका इस दूसरी कुंडली में, जिससे क्या होगा यहाँ पे ज्यादा करंट आपकी उत्पन्न होगी इस कुंडली के कारण, ठीक है। तो इस कुंडली के कारण इसमें जो होगी ज्यादा करंट उत्पन्न होगी, क्यों? क्योंकि यहाँ पे युग्मन आपका ज्यादा है, आपस में कुंडली आपस में ज्यादा युग्मित है, यानी मिली हुई है, ठीक है। तो जहाँ पे आपका युग्मन ज्यादा होगा वहाँ पे क्या होगा, करंट भी ज्यादा उत्पन्न होगा दूसरी कुंडली में आपकी, ठीक है, यानी फ्लक्स ज्यादा उससे क्या होगा, टच होगा। तो ये यहाँ पे आपको समझना है कि कुंडलियों के युग्मन का प्रभाव, तो जितनी ज्यादा युग्मित होगी आपका जो होगा दूसरी कुंडली में उतना ज्यादा करंट उत्पन्न होगा, उससे उतना ज्यादा फ्लक्स क्या होगा, टच होगा, ठीक है। जहाँ पे ये पूरी तरह टच होती है ना वहाँ पे के की वैल्यू मान लेते हैं, ठीक है, यानी जहाँ पे युग्मन आपका हंड्रेड परसेंट, युग्मन जहाँ पे आपका हंड्रेड परसेंट होगा, यानी जहाँ पे पूरा का पूरा फ्लक्स इससे आपका लिंक हो जाए। जैसे मान लो यहाँ पे सौ फ्लक्स बन रहा है पहली कुंडली में, यहाँ पे सौ बन रहा है, सौ वेबर, ठीक है, तो ये सौ का सौ अगर इस कुंडली में भी उत्पन्न हो गया, ठीक, तो वो क्या होगा आपका हंड्रेड परसेंट। तो हंड्रेड परसेंट के केस में के की वैल्यू कितनी होती है, वन होती है, ठीक। तो दो पॉइंट आपको समझ में आ गए होंगे। तीसरा यहाँ पे आता है कुंडलियों के झुकाव का प्रभाव, ठीक है। झुकाव का प्रभाव मतलब यानी आपने इन दोनों कुंडलियों को किस तरीके से रखा हुआ है उस पर भी निर्भर करता है। जैसे अगर मान लो मैंने इन दोनों कुंडलियों को इस तरीके से रखा हुआ है ऐसे, ठीक है, एक इस तरीके से रखा हुआ है, एक केस ले लेता हूं मैं, मैंने इन दोनों कुंडली को इस तरीके से रखा हुआ है, और एक केस ले लेता हूं मैंने इन दोनों कुंडलियों को इस तरीके से रखा हुआ है। अब ये बताओ इनमें से सबसे ज्यादा युग्मन किसमें होगा, ठीक है, यानी इस कॉइल का जो फ्लक्स होगा वो ज्यादा से ज्यादा किस केस में दूसरी कॉइल से टच होगा, इस केस में, ठीक है, यहाँ पे जितना भी फ्लक्स होगा वो दूसरी कॉइल से मान लो टच होगा आसानी से, यहाँ पे जो भी फ्लक्स होगा दूसरी कॉइल से आसानी से टच नहीं होगा, ठीक है, क्योंकि इसकी दिशा देखो अलग है। और यहाँ पे तो इसका जो पूरा फ्लक्स है वो दूसरी कॉइल से क्या होगा, टच ही नहीं होगा, ठीक है, बहुत कम टच होगा, मतलब यहाँ पे इस केस में क्या होगा, बहुत कम टच होगा यहाँ पे। तो जहाँ पे आपका ओरिएंटेशन मतलब कुंडली का झुकाव जहाँ पे जितना अच्छा होगा, यानी जहाँ पे दोनों कुंडली आमने सामने जितने अच्छे से रखी होंगी, ठीक है, वहाँ पे क्या होगा आपका, ज़्यादा से ज़्यादा फ्लक्स दूसरी कुंडली में उत्पन्न होगा और वहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा करंट भी क्या होगी, उत्पन्न होगी। तो यहाँ पे अन्योन्य प्रेरकत्व का मान भी क्या हो जाएगा आपका, बढ़ जाएगा, ठीक है। इन केस, इन दोनों केसों में थोड़ा कम होगा, इस वाले में तो बहुत ही कम होगा, ठीक है, इसमें थोड़ा ज़्यादा होगा, मतलब इससे थोड़ा ज़्यादा इसमें होगा, ठीक है, इसमें तो बहुत ही कम होगा आपका। तो यानी झुकाव पे झुकाव पे भी क्या करता है, निर्भर करता है आपने किस तरीके से उन दोनों को रखा हुआ है, ठीक है, दोनों कुंडलियों को। दूसरा है फेरों की संख्या, जितनी ज्यादा फेरे करोगे ना उतना ज्यादा युग्मन होता है, ठीक है। आप यहाँ पे जितने ज्यादा फेरों की संख्या बढ़ाओगे दोनों कुंडली में, ठीक है, यहाँ पे जैसे एक दो तीन चार फेरे कर रहे हैं, अगर मैं यहाँ पे पाँच फेरे कर दूं, छह फेरे कर दूं, यहाँ भी पाँच छह फेरे ज्यादा कर दूं, मतलब यहाँ भी बढ़ा दूं, तो क्या होगा, उससे भी अन्योन्य प्रेरकत्व का मान क्या होता है, बढ़ जाता है आपका, ठीक है। फिफ्थ पॉइंट क्या है आपका, क्रोड के पदार्थ का प्रभाव, मटेरियल ऑफ कोर। अब जैसे मान लो आपने एक कुंडली बनाई थी, है ना, मान लो ये प्राथमिक कुंडली है, अगर मैं इस, इसके बीच में, अगर मैं इन इस कुंडली के बीच में यहाँ पे क्या रख देता हूँ, एक लोह चुंबकीय पदार्थ रख देता हूँ, ठीक है, लोह चुंबकीय पदार्थ। जैसे मान लो मैंने क्या लिख दिया, नर्म लोहा रख दिया, ठीक है, या मैंने क्या रख दिया, कोबाल्ट लिख, कोबाल्ट रख दिया, ठीक है, या निकिल रख दिया। तो इससे क्या होगा, <clears throat> यहाँ पे जो फ्लक्स जो बनेगा ना वो बढ़ जाएगा आपका, ठीक है। इस कुंडली में जो फ्लक्स जो है, फ्लक्स की मात्रा वो बढ़ जाएगी, और फ्लक्स की मात्रा बढ़ जाएगी तो इसके सामने जो दूसरी कॉइल हम रखेंगे उसमें भी फ्लक्स का मान बढ़ जाएगा, ठीक है। और इसमें जब फ्लक्स का मान बढ़ जाएगा तो यहाँ पे धारा भी जो होगी वो ज्यादा उत्पन्न होगी, यानी अन्योन्य प्रेरण यहाँ पे क्या होगा, ज्यादा हो जाएगा आपका। यानी इस कॉइल से इस कॉइल में जो आप ज्यादा फ्लक्स आएगा। यहाँ अगर हम इन इस केस की बात करूँ तो यहाँ पे जो फ्लक्स बन रहा होगा वो कम बन रहा होगा, यहाँ पे जैसे हंड्रेड बन रहा है तो यहाँ पे ज्यादा बनेगा, यानी टू हंड्रेड के आसपास बन जाएगा, यानी जितना इसका म्यू आर होगा, ठीक है, क्या होगा, म्यू आर। म्यू आर क्या होता है आपका, आपेक्षिक, आपेक्षिक चुंबकशीलता, ठीक है। तो जितनी ज्यादा इसकी चुंबकशीलता होगी, आपेक्षिक चुंबकशीलता, उतनी ज्यादा यहाँ पे क्या होगा, फ्लक्स भी उत्पन्न होगा, ठीक। तो ये आपको याद रखना है कि अगर आप इस यहाँ पे क्या कोई जैसे कोर में अगर आपने कोई चुंबकीय पदार्थ यूज कर दिया तो उससे क्या हो जाता है, अन्योन्य प्रेरक जो प्रेरकत्व है वो आपका बढ़ जाता है, ठीक है। तो ये फैक्टर जो होते हैं निर्भर करते हैं अन्योन्य प्रेरकत्व में, ठीक। तो आपको ये याद रखना है और ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ज्यादा पेपर में क्वेश्चन में ये पूछा जाता है, ठीक है। और बहुत से क्या होता है इसको छोड़ के आ जाते हैं, ठीक। तो I hope आपको समझ में आया होगा। Thank you.